Hello friends, आज हम बात करने वाले ऐसे 3 most creative and unique festivals के बारे में जो इंडिया के बार मनाया जाते हैं वैसे तो हमारे देश की बात कुछ और ही है लेकिन चलो आज हम बार के फेस्टिवल के बारे में जान लेते हैं तो चलो मैं आपको ले चलता हूँ अमेरिका जहाँ पे हमारा सबसे पहला फेस्टिवल मनाया जाता है फेस्टिवल इंडर स्काई अमेरिका के रेडियो स्टेशन की 50th anniversary के दिन October 1972 में 13 बालून हवा में उड़ाए गए थे जिसको देखने 20 अजा लोग आये थे लेकिंग आज इस फेस्टिवल ने नया मोर ले लिया है जहाँ पे 750 air balloons and more than 100,000 people इस फेस्टिवल को देखने आते है और यहाँ तक कि इस फेस्टिवल को सबसे ज़्यादा photographic event in the world माना जाता है तो चलो इतनी गर्मी में से मैं आपको ले चलता हूँ ठंडे फेस्टिवल में जहाँ पे आपको सिर्फ बरफ ही बरफ मिलेगी और वो है Ice and Snow Festival यह फेस्टिवल चाइना में मनाया जाता है और अब आप जो स्क्रीम पर देख रहे हो उसे देखकर आपको लगता होगा कि यह प्लास्टिक से बना हो लेकिन नई दोस्तों यह सारे स्क्लप्चर्स 100% Ice से बने है और इसे बनाने में सिर्फ 15 दिन लगते है क्योंकि दोस्तों इसमें स्पेट के बहुत आवशिक्ता होती है आप समझ ही रहे होंगे यह सारे स्क्लप्चर्स 600,000 स्क्वार मिटर्स में मनाये जाते है और हम यहाँ पे साइकलिंग, आइस्केटिंग और स्विमिंग तक कर सकते है अगर आपको चाइना जाने का मौका मिले तो इस फेस्टियन में जरूर जाना और इसे पूरी तरह एंजल करना अगला फेस्टिवल हमारा लास्ट और आपका सबसे फेवरेट फेस्टिवल होगा और यह मैं कह सकता हूँ क्योंकि उसका नाम है Electronic Music Festival हर साल Belgium Tomorrowland Music Festival को होस्ट करता है टिके तो दोस्तों मिन्टू में सेल हो जाती है लेकिन सवाल है कि Tomorrowland इतना पॉपिलर क्यों है यह इसलिए दोस्तों क्यों कि Tomorrowland में वर्ल्ट के बेस्ट डीजे एन इलेक्ट्रोनिक मुजिक परफरमर को ही इन्वैट किया जाता है जैसे कि मार्टिंग गेरिक्स, डेवेड, हार्डवेल जैसे पर सिफ इससे ही Tomorrowland इतना पॉपिलर नहीं है यहाँ पे फैन पार्क, फायरवक जैसे बहुत सी चीजे होती है जिसे लोग पूरी तरह एन्जोय करते है इवन अगर आप सिर्फ स्टेज को देखे तो लगेगा कि कोई साइन्स फिक्शन मुवी का फूरा रियल सेट लगाया हो तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लग यह तो हमाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब करे लाइक करे, शेर करे और कॉमेंट करके ज़रूर बताएए कि आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए